बच्चों, हमारे संविधान के प्रेरणा स्रोत इंग्लैंड, रूस, फ्रांस, अमेरिका जैसे देश ही हैं और वर्तमान में इन सभी देशों से हमारे बहुत अच्छे संबंध हैं। अमेरिका के जो राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप थे, अपने कार्यकाल के दौरान भारत आए थे। इसके अलावा जो वर्तमान राष्ट्रपति हैं जो बाइडन जी, वो भी जी ट्वेंटी सम्मेलन में भारत आए हुए थे। इंग्लैंड के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक जी, वो भी जी ट्वेंटी सम्मेलन में भारत आए। और बच्चों, ये जो इंग्लैंड के प्रधानमंत्री हैं ऋषि सुनक, वो भारतवंशी हैं। अब आप सोचिए कि इस भारत में, जो कि कभी ब्रिटेन का, इंग्लैंड का गुलाम था, यहाँ पर हम भारतीयों को अपने ही देश में बाबू तक बनने का अधिकार नहीं था। उस इंग्लैंड में हमारा भारतीय व्यक्ति आज वहाँ का पीएम बना हुआ है। तो यह सब जो है एक नागरिक अधिकार के तहत ही हमें प्राप्त हुआ बच्चों। तो इस अधिकार की शक्ति को आप समझिए। और इसके अलावा जो और अगला देश है फ्रांस, जिससे सर्वप्रथम अधिकार की अवधारणा निकल कर आई थी। फ्रांस के वर्तमान प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन जी इस चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह में बाकायदा मुख्य अतिथि के रूप में हमारे भारत आने वाले हैं। जी हाँ बच्चों, इसी जनवरी 2024 में इमैनुअल मैक्रोन भारत आने वाले हैं। रूस के भी हमारे बहुत अच्छे संबंध हैं। तो बच्चों, हम पढ़ रहे हैं अधिकार क्या है और अधिकार कौन-कौन से हैं। तो चलिए हम पुनः वापस अपने अधिकार की तरफ आते हैं। मैंने आपको इससे पहले ये बताया था कि भारत में कुल कौन-कौन से मौलिक अधिकार प्राप्त हैं और अनुच्छेद 12 से लेकर अनुच्छेद 35 तक अनु मौलिक अधिकार वर्णित है। तो चलिए एक-एक अनुच्छेद के तहत कौन-कौन से अधिकार हैं और क्या-क्या हमारे संविधान में लिखा हुआ है, किस-किस प्रकार के अधिकार हमें प्राप्त हैं, हम पढ़ते हैं। तो बच्चों, आते हैं आर्टिकल 12 या अनुच्छेद 12 की तरफ। जो अनुच्छेद 12 और 13 है, ये हमारे पढ़ाई की दृष्टि से इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आपकी जानकारी के लिए मैं इस पर थोड़ी सी चर्चा करूंगी। तो जो आर्टिकल 12 है बच्चों, यह जो आर्टिकल 12 है मूल अधिकार की परिभाषा देता है। क्या लिखा हुआ है आर्टिकल 12 में? मूल अधिकार की परिभाषा कि वास्तव में मूल अधिकार क्या है और प्राकृतिक अधिकार क्या होते हैं। इसके अलावा इसी आर्टिकल 12 में स्टेट शब्द का प्रयोग किया गया है। स्टेट या राज्य, पहले मैं क्या लिखा हुआ है उससे वर्णन करती हूँ, उसके बाद इस शब्द का भी व्याख्या करूँगी। तो बच्चों, आर्टिकल 12 में लिखा हुआ है कि स्टेट या राज्य कोई ऐसा कानून नहीं बनाएगा जो किसी के मूल अधिकार को रोक रहा हो। स्टेट या राज्य कोई ऐसा कानून नहीं बनाएगा जो किसी के मूल अधिकार को रोक रहा है। अब यहाँ पे शब्द आया स्टेट, तो स्टेट का मतलब कोई राजस्थान, छत्तीसगढ़ या फिर अरुणाचल प्रदेश नहीं है। भारत में कुल 28 राज्य हैं, मुझे पता है आपको इसकी जानकारी है, लेकिन ये वो वाला स्टेट या राज्य नहीं है, ये संविधान की भाषा है। संविधान की भाषा में राज्य या स्टेट का अर्थ होता है कोई भी ऐसी संस्था जो नियम या कानून बनाती हो। तो यहाँ हम बड़े लेवल की बात करें तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, इसके अलावा जो राज्य सरकार है जिसे हम स्टेट गवर्नमेंट कहते हैं, तथा स्थानीय स्वशासन जो लोकल गवर्नमेंट होती है, ये सब राज्य या स्टेट के अंतर्गत आते हैं। इनके अलावा कुछ यूनिवर्सिटी, इलेक्ट्रिक बोर्ड या कोई भी ऐसी संस्था जो अपने क्षेत्र में कुछ नियम बनाती हो, वो सभी स्टेट या राज्य के अंतर्गत आते हैं। तो इन स्टेट या राज्य को नियम बनाने की छूट है, लेकिन वो ऐसा कोई भी नियम नहीं बनाएगी जो किसी के मूल अधिकार को डिस्टर्ब कर रहा हो। ये लिखा है आर्टिकल 12 में। आशा है आप समझ चुके होंगे। चलिए अब आर्टिकल 13 को देखते हैं कि क्या लिखा है आर्टिकल 13 में। तो जो आर्टिकल 13 है वह कहता है कि मौलिक अधिकारों से असंगत या उनका अल्पीकरण करने वाली विधियों का वर्णन है। यहाँ पे बच्चों दो शब्द आ रहा है, एक शब्द आ रहा है अल्पीकरण और दूसरा शब्द आ रहा है असंगत। अब समझने वाली बात, अल्पीकरण असंगत क्या है। जो अल्पीकरण है इसे हम इंग्लिश में कहते हैं डेरोगेशन, और जो असंगत शब्द है वह है इनकंसिस्टेंट। तो बच्चों मैंने अभी क्या बताया कि आर्टिकल 13 क्या कहता है कि जो मौलिक अधिकार है यदि वह असंगत हो, यदि मौलिक अधिकार असंगत हो तो उसका अल्पीकरण कर दिया जाएगा। अल्पीकरण करने का अर्थ है कम करना। इसे एक उदाहरण से समझते हैं, तब आपको अच्छी तरीके से समझ आएगा कि क्या है ये। मूल अधिकार यदि असंगत होता है, अर्थात दूसरे किसी व्यक्ति के मूल अधिकार को रोक रहा होता है, तब इसका अल्पीकरण कर दिया जाता है। यह कहता है आर्टिकल 13। उदाहरण से समझते हैं, हमें अभिव्यक्ति की आज़ादी है तो हम इसका अर्थ यह नहीं होगा कि हम किसी भी व्यक्ति को कुछ भी कहें, कोई भी अपशब्द कहें जिससे उससे मान सम्मान को हानि पहुँचे, ठेस लगे। तो अगर ऐसा होता है कि जब किसी अभिव्यक्ति, किसी व्यक्ति के अभिव्यक्ति के कारण किसी अन्य व्यक्ति के मूल अधिकार का हनन हो रहा है, उसका मान सम्मान में ठेस लग रहा है, तो यह मूल अधिकार असंगत होगा और इस कंडीशन में उसके मूल अधिकार को अल्पीकरण कर दिया जाएगा। आशा है बच्चों समझ पाए होंगे। एक और उदाहरण लेती हूँ। हमारे मूल अधिकार में लिखा गया है कि हमें बेरोक टोक सार्वजनिक स्थल पर या कहीं भी भारत के क्षेत्र में घूमने का अधिकार प्राप्त है, लेकिन इसका अर्थ यह नहीं है कि हम किसी के घर में बिना परमिशन के घुस जाएं। यदि ऐसा होता है तो किसी अन्य के मूल अधिकार का हनन होगा, तो उस कंडीशन में भी आपकी ये जो मूल अधिकार है उसका अल्पीकरण हो जाएगा, अर्थात उसकी कुछ सीमाएं हैं। तो ये आर्टिकल तेरह में लिखा है। आर्टिकल तेरह में कुछ और भी लिखा है, चलिए देखते हैं क्या है। आर्टिकल तेरह कहता है कि संविधान के बनने से पहले, संविधान के बनने से पहले भी अगर कोई कानून बना हुआ है तो वह लागू रहेगा, अगर वह वर्तमान संविधान में दिए गए मूल अधिकारों में डिस्टर्ब नहीं कर रहा है। तो आर्टिकल तेरह क्या कहता है बच्चों कि जब हमारा संविधान लागू हुआ था, अर्थात 26 जनवरी सन 1950 से पहले भी हमारे देश में शासन चल रहा था, तो शासन चलाने के लिए पहले भी कुछ नियम कायदे रहे होंगे, तो वो सभी नियम कायदे जो वर्तमान संविधान के मूल अधिकारों को डिस्टर्ब नहीं करते वो यथावत रहेंगे, और यदि हमारे मूल अधिकारों को हनन करने वाले कोई कानून है तो वो संविधान से हटा दिए जाएंगे। ये लिखा है आर्टिकल तेरह में। तो आशा है बच्चों आप समझ पाए होंगे। ठीक है, अब इसके बाद हम चलते हैं आर्टिकल चौदह पे। तो आर्टिकल चौदह जो है वो समानता के अधिकार से संबंधित है, और जो आर्टिकल चौदह से लेके लगातार आर्टिकल अठारह तक ये समानता के ही अधिकार के अंतर्गत आते हैं। तो एक एक कर हम देखते हैं कि आर्टिकल चौदह क्या है। बच्चों, जो आर्टिकल चौदह है वह कानून के समक्ष समानता का अधिकार प्रदान करता है। कानून या विधि के समक्ष समानता का अधिकार प्रदान करता है। अब ये जो विधि शब्द है कानून के लिए ही लिया गया है। यहाँ पे विधि का मतलब कोई प्रकार या किस आ, कोई काइंड्स या टाइप नहीं होता है। विधि का अर्थ होता है कानून। तो आर्टिकल चौदह कहता है कि जो भारत का कानून है या भारत की जो विधि है उसके उसके समक्ष भारत का प्रत्येक नागरिक समान है। पहले के ज़माने में यदि कोई ब्राह्मण कोई अपराध करता था तो उसे फांसी की सज़ा किसी भी कंडीशन में नहीं दी जा सकती थी। और यदि कोई दलित कोई अपराध करता था तो उसके लिए अलग सज़ा का प्रावधान था और एक ब्राह्मण के लिए अलग सज़ा का प्रावधान था। एक स्त्री के अपराध के लिए अलग सज़ा का प्रावधान था। तो यहाँ पर जो हमारा आर्टिकल चौदह है, यहाँ पर जो हमारा आर्टिकल चौदह है, यह कहता है कि विधि के समक्ष सभी समान है, अर्थात लिंग, धर्म, जाति या आर्थिक स्थिति देखकर उसे सज़ा नहीं दी जाएगी, अपितु सेम क्राइम के लिए सेम दंड प्रदान किया जाएगा। तो आशा है बच्चों आप समझ पाए होंगे। फिर इसके बाद हमारा अगला जो आर्टिकल है वह है आर्टिकल 15, अनुच्छेद 15। अनुच्छेद 15 क्या कहता है? धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध किया जाएगा। बच्चों फिर से पढ़ लीजिए इसे आप। धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध आर्टिकल 15 कहता है। अर्थात किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभावपूर्ण व्यवहार नहीं किया जाएगा। यहाँ पे जो पांच शब्द हैं, धर्म के आधार पे आप धर्म समझते हैं, हमारे भारत में कई धर्म के लोग रहते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन, पारसी, अनेक प्रकार के जितने भी हमारे भारत भारत के नागरिक हैं और किसी भी धर्म के हैं, सभी समान हैं। और भारत की जो भारत का जो शासन है और भारत को जो संविधान है, सभी को समानता का अधिकार प्रदान करता है। किसी भी प्रकार से किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं करने का आदेश प्रदान करता है। फिर इसके बाद हमारा जो अगला शब्द था मूल वंश। तो बच्चों आप जानते हैं कि भारत में पहले राजाओं का शासन था, उस राजाओं के विभिन्न वंश अभी भी हमारे भारत में रहते हैं, जैसे सिंधिया वंश जो कि ग्वालियर के शासक थे। तो मान लीजिए उस वंश का कोई व्यक्ति है और एक साधारण किसी किसान परिवार का व्यक्ति है, तो वह वंश के आधार पे हम उसके साथ भेदभाव नहीं कर सकते, क्योंकि संविधान उस राजा के वंशज को और एक साधारण किसान के वंशज को भी समान मानता है। फिर अगला जो शब्द है हमारा जाति। यह एक बहुत बड़ा मुद्दा है भारत में जाति का। जो हमारा हिंदू समाज है वह अनेक जातियों में बटा हुआ है। तो हिंदू समाज जो है पहले चार वर्गों में बटा हुआ था, आप सभी जानते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और दलित। तो इनमें जो ऊपर के वर्ग, जो शुरुआती नाम मैंने बताया, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य इत्यादि, अपने आप को उच्च जाति के मानते थे और दलितों को शोषक वर्ग के रूप में निम्न जाति का माना जाता था। तो ये जो विभिन्न जातियाँ हैं एक दूसरे पर भेदभावपूर्ण व्यवहार नहीं करेंगी। उच्च जाति के लोगों को कोई कोई अधिक अधिकार प्रदान नहीं किया गया है और निम्न जाति के लोगों को भी कोई अलग से अधिकार नहीं प्रदान किया गया है। सभी हमारे देश में, चाहे वो किसी भी जाति का हो, सभी समान हैं। फिर अगला शब्द आता है हमारा इसी आर्टिकल 15 के तहत लिंग। तो बच्चों, आप बहुत अच्छे से समझते हैं कि एक स्त्री और एक पुरुष, और इसके अलावा एक और लिंग है ट्रांसजेंडर। तो यहाँ लिंग के आधार पर भी किसी प्रकार की कोई भेदभाव का निषेध किया गया है, अर्थात स्त्री और पुरुष को समानता का अधिकार प्राप्त है, दोनों वोट देने जा सकते हैं और किसी भी सरकारी नौकरी या पढ़ाई सभी में उसे समान रूप से एडमिशन लेने का अधिकार है, विभिन्न प्रकार की समानताएं के अधिकार हैं। फिर अगला शब्द जो हमारा आता है वह है जन्म स्थान। तो बच्चों, जो जन्म स्थान है, मान लीजिए बच्चों, क्योंकि आप जानते हैं कि भारत एक बहुत बड़ा देश है, विश्व का सातवां बड़ा देश भारत ही है और इस भारत में 28 राज्य हैं, अलग-अलग प्रांत से अलग-अलग धर्म, भाषा और बोली वाले लोग यहाँ पर आते हैं। तो मान लीजिए कोई जो है वो उसका जन्म कोई व्यक्ति है जिसका जन्म स्थान छत्तीसगढ़ है, अब वो रोजगार की दृष्टि वह पढ़ाई के लिए या रोजगार के लिए या किसी भी अन्य कार्य के लिए दिल्ली, मुंबई या फिर दक्षिण के किसी शहर में पढ़ने जाता है, तो उस पर जन्म स्थान के आधार पर कि तुम बिहार के हो कि तुम छत्तीसगढ़ के हो आदि के आधार पर कोई भेदभावपूर्ण व्यवहार नहीं किया जाएगा। भारत सरकार ने अपने प्रत्येक नागरिक को समानता का अधिकार प्रदान किया है। तो आशा है बच्चों कि भेदभावपूर्ण व्यवहार निषेध को आप समझ चुके होंगे। पर आपके मन में अब एक बात जरूर आ रही होगी कि मैडम अगर ऐसा है तो आरक्षण जो है एक भेदभावपूर्ण व्यवहार तो है ही है। तो बच्चों, ये जो आरक्षण है यह पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन है। अब यहाँ पर जो डिस्क्रिमिनेशन जो शब्द है इसका अर्थ है कि एक सकारात्मक भेदभावपूर्ण व्यवहार। बच्चों, क्योंकि आप जानते हैं कि भारत, भारतीय समाज विभिन्न वर्गों में बटा है और विभिन्न समाज के लोग एक समान नहीं है। भारत सरकार जो है उन्हें समानता पर लाना चाहती है, किंतु आप सभी परिचित हैं कि अभी भी समान नहीं है, कुछ विकसित हैं और कुछ पिछड़े वर्ग के लोग हैं। तो जो सरकार है उन पिछड़े वंचित लोगों को समाज के मुख्य धारा में लाने के लिए एक मौका या एक अवसर प्रदान करती है आरक्षण के माध्यम से। तो यह एक सकारात्मक भेदभावपूर्ण व्यवहार है।
जिसके माध्यम से समाज के वंचित लोगों को आगे लाने का प्रयास किया जाता है। ऐसे ही जैसे अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि लिंग के आधार पे कोई भेदभावपूर्ण व्यवहार नहीं किया जाएगा, लेकिन आप देखते हैं कि सेना में या फिर कोई हैवी ड्यूटी वाले इलाकों में महिलाओं की भर्ती नहीं की जाती है। तो इसका कारण ये नहीं है कि महिलाओं में सक्षमता नहीं है, इसका कारण ये है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि बायोलॉजिकल रूप से महिलाएँ पुरुषों से कमज़ोर होती हैं। तो इन स्थानों पर सेना हो या कारखाने हो, कुछ ऐसे स्थान हैं जहाँ पे महिलाओं को प्राथमिकता नहीं दी जाती है। तो थोड़ा बहुत इसमें भेदभाव दिख रहा है, लेकिन ये उनको दबाने का प्रयास नहीं है, बल्कि सिचुएशन को देखते हुए इस प्रकार का व्यवस्था करने का प्रावधान सरकार द्वारा मान्य किया गया है। हमारे भारत में आज़ादी से पहले भी आरक्षण लागू था और आज़ादी के बाद डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा 10 वर्षों के लिए यह लागू कराया गया था और यह आरक्षण उस समय विधानसभा और लोकसभा में दलित वर्ग से और जो आदिवासी वर्ग हैं, जिन्हें हम एस टी एस सी कहते हैं, उस वर्ग से लोगों के प्रतिनिधित्व करने के लिए किया गया था। लेकिन समय समय पर संविधान संशोधन के द्वारा इसे बढ़ाया जाता है और वर्तमान में 2019 में हमारे देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने इसे पुनः 10 वर्ष के लिए आगे बढ़ाया है। और जब तक हमारा जो समाज है, हमारा जो सरकार है, समानता के लिए उचित प्रयास नहीं कर लेता, तब तक यह लागू रहेगा। आरक्षण जो है विभिन्न प्रकार से दिया जाता है, जैसे जातिगत आरक्षण। इसके अलावा अभी हमारे भारत सरकार ने ईडब्ल्यूएस जो आरक्षण लागू किया है, यह आर्थिक आधार पे है। यह जो है, यह ईडब्ल्यूएस आरक्षण जो है वह आर्थिक रूप से कमजोर सामान्य वर्ग के लोगों को 10 परसेंट आरक्षण प्रदान करता है। इसके अलावा कुछ दिव्यांग और महिलाओं को भी आरक्षण प्रदान किया जाता है। तो बच्चों, आप जिनका अभी मैंने नाम लिया, जातिगत जातिगत हो या महिला, महिलाओं के आधार पे हो या दिव्यांग हो, ये सभी कमज़ोर वर्ग से आते हैं और इन कमज़ोर वर्गों को ऊपर उठाने के लिए ही आरक्षण प्रदान किया जाता है। तो इसका गलत अर्थ ना निकाला जाए। हाँ, इस बात पर हम बहस कर सकते हैं कि किसे आरक्षण मिले और किन्हें ना प्रदान किया जाए। फिर इसके बाद हम अगला जो हमारा टॉपिक है आर्टिकल 16, तो सार्वजनिक रोजगार के मामलों में अवसर की समानता। सार्वजनिक रोजगार या नियोजन के मामले में अवसर की समानता। तो आर्टिकल 16 कहता है कि सरकारी नौकरियों में जैसे रेलवे या बैंक की नौकरी में सभी को अवसर की समानता होगी।
और लिंग, धर्म, जाति आदि के आधार पर उसे उस नौकरी को प्राप्त करने से वंचित नहीं किया जाएगा। एक्सेप्शनल, फिर से वही आरक्षण की बात आती है, तो वो किस लिए है मैंने आपको अभी बताया था। फिर इसके बाद जो अगला हमारा आर्टिकल आता है वह है आर्टिकल सिक्स, सेवनटीन। आर्टिकल सेवनटीन या अनुच्छेद सत्रह जो है वह अस्पृश्यता के अंत की बात करता है। बच्चों, आज भी कुछ मात्रा में और भारत में संविधान लागू होने से पहले तो सर्वत्र ये जो छुआछूत की जो प्रथा थी वह प्रचलित थी। उच्च वर्ग के लोगों द्वारा जो निम्न वर्ग के लोगों को अछूत कहा जाता था और उन्हें निकृष्ट मानकर छूने से भी मना कर दिया जाता था। स्कूलों में उन्हें एडमिशन नहीं मिलता था। उच्च वर्ग और निम्न वर्ग के लोग आपस के बच्चे आपस में साथ में खेल नहीं सकते थे, एक कुएँ का पानी नहीं पी सकते थे। उनके छूने से यह माना जाता था कि यह वस्तु अशुद्ध हो गई। तो यह एक वर्ग द्वारा श्रेष्ठता का प्रदर्शन था और दूसरे वर्ग को कुंठित करने का एक रास्ता था। तो संविधान द्वारा आर्टिकल 17 के तहत इस अस्पृश्यता का पूरी तरीके से अंत कर दिया गया है। सन 1955 में इसके लिए कानून बना और उन्नीस सौ नवासी में इसे और अधिक सख्त कर दिया गया है। यदि कोई अस्पृश्यता या किसी प्रकार का कोई भेदभावपूर्ण व्यवहार करता है तो आप कानून के पास जा कर के न्याय मांग सकते हैं और कानून उस व्यक्ति को बाकायदा दंडित करेगा। यहाँ पर छुआछूत की बात से एक और बात सामने आ रही है कि यदि हेल्थ इश्यूज के कारण किसी व्यक्ति को ना छुआ जाए, जैसे कि अभी एक ताज़ा उदाहरण है कोरोना पेंडेमिक के समय जब किसी व्यक्ति को कोरोना हो जाता था तो उसे छुआ नहीं जाता था, उसे अन्य व्यक्तियों से दूर रखा जाता था। तो ऐसे किसी संक्रामक रोग या बीमारी की स्थिति में छुआछूत लागू किया जा सकता है, लेकिन किसी व्यक्ति को हीन भावना से देख करके उसे निकृष्ट समझकर यदि छुआछूत किया जाता है तो यह एक दंडनीय अपराध है। इसके बाद हमारा अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद 18, आर्टिकल 18। अब ये जो आर्टिकल 18 है इसके आप हेडिंग को पढ़िए, इसमें लिखा है उपाधियों का अंत। बच्चों, आप तो जानते ही हैं कि आज़ादी से पहले भारत अंग्रेजों का गुलाम था और उससे पहले मुगलों का शासन था और उससे पहले राजाओं महाराजाओं का शासन था। तो जो राजा महाराजा होते थे अपने नाम के आगे महाराज, सम्राट इस प्रकार की उपाधियां लगाते थे। जो मुगल थे वो सुल्तान, बादशाह, कुछ इस प्रकार के उपाधियों को लगाया करते थे। और जब अंग्रेजों का गुलाम था तो भारतीयों के लिए कोई बहुत बड़ी उपाधियां तो होती नहीं थी, लेकिन कुछ अपने चमचों को या खुश रखने के लिए वो अंग्रेज जो है उन्हें सर, नाइट, नाइटहुड, राय या राय बहादुर जैसी कुछ उपाधियां प्रदान करते थे। तो चूँकि यह उपाधि जो है एक व्यक्ति को अन्य व्यक्ति से आ, अलग करती थी, इसमें समानता का भाव नहीं होता था। ये उपाधियां किसी एक व्यक्ति को दूसरे की तुलना में श्रेष्ठ दिखाता था, इस कारण से इन उपाधियों का अंत किया गया। इन सभी उपाधियों का अंत किया गया, लेकिन कुछ एक्सेप्शनल केस हैं जिनमें भारत सरकार द्वारा उपाधियां प्रदान की जाती हैं, जैसे कि नेशनल अवार्ड। तो नेशनल अवार्ड के अंतर्गत भारत रत्न, पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण जैसे पुरस्कार जो है भारत सरकार किसी विशेष क्षेत्र में सराहनीय कार्य करने वाले लोगों को प्रदान करती हैं और उपाधियां भी प्रदान करती हैं। लेकिन इन उपाधियों का भी प्रयोग वह व्यक्ति अपने नाम के साथ सरनेम की तरह नहीं कर सकता। जैसे आ, किसी व्यक्ति को भारत रत्न मिल गया तो वह अपने नाम के साथ भारत रत्न नहीं लगा सकता। यह आ, अगर ऐसा करता है वह, यदि वह अपने नाम सरनेम के साथ भारत रत्न लगाता है तो उसका, उसकी उपाधि भी वापस ले ली जाएगी। इसके बाद एजुकेशन तथा रैंकिंग के आधार पे भी कुछ जो उपाधियां हैं वह शासन द्वारा प्रदान की जाती हैं। जैसे कि कोई भी व्यक्ति हो, कोई महिला हो, कोई किसी धर्म का व्यक्ति हो, किसी जाति का व्यक्ति हो, यदि एजुकेशन के क्षेत्र में कोई अच्छा कार्य करता है, किसी विशेष उपलब्धि को प्राप्त करता है, जैसे कि एक डॉक्टर है तो वह डॉक्टरी की पूरी पढ़ाई किया है तो वह अपने नाम के साथ डॉक्टर, कोई प्रोफेसर हो तो वह अपने नाम के साथ प्रोफेसर, इस तरह की उपाधियाँ लगा सकता है। यह ज्ञान के क्षेत्र के लिए है और उसके द्वारा अर्जित किया हुआ है, अतः यह, यह इन उपाधियों का प्रयोग वह कर सकता है। इसके अलावा जो सेना में विभिन्न रैंकिंग है, जैसे कि ब्रिगेडियर, जनरल, मेजर, कर्नल आदि, इन उपाधियों का भी प्रयोग सेना के अधिकारी या सेना में कार्य करने वाले हमारे सोल्जर्स द्वारा प्रयोग किया जाता है। तो इन, इन सब उपाधियों के अलावा अब किसी भी प्रकार की उपाधियों का अंत हो चुका है। इनके अलावा यदि किसी व्यक्ति को, जैसे कि मोरारजी देसाई जी को जब वो प्रधानमंत्री थे तो उन्हें पाकिस्तान की तरफ से जो पाकिस्तान का जो सर्वोच्च पुरस्कार था निशाने पाक, वह प्रदान किया गया था। तो राष्ट्रपति से अनुमति लेकर कोई भी व्यक्ति कोई विदेशी उपाधि को आ, लिख सकता है। इनके अलावा किसी भी कंडीशन में कोई उपाधियां, सभी उपाधियों का अंत कर दिया गया। तो बच्चों, अनुच्छेद 14 से लेकर अनुच्छेद 18 तक आपने जिन जिन अधिकारों पर बात किया। आपने देखा कानून के समक्ष सभी समान हैं। उसके बाद अनुच्छेद 15 में आपने देखा कि लिंग, जाति, आयु आदि के आधार पे कोई भेदभावपूर्ण व्यवहार नहीं किया जाएगा। अनुच्छेद 16 में आपने देखा कि रोजगार नियोजन में सभी को समानता का अधिकार था। अनुच्छेद 17 जो कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये परीक्षा में अक्सर आता है, अस्पृश्यता का अंत, हमने इस पर भी अभी चर्चा की। और 18वां जो हमारा आर्टिकल था उपाधियों का अंत, तो ये सभी भारत के प्रत्येक व्यक्ति को समानता का अधिकार प्रदान करते हैं। अतः समानता के अधिकार के तहत इन पांचों अधिकारों को एक साथ लिखा जाता है, आर्टिकल 14 से लेकर 18 तक। और ये भी प्रश्न आता है बच्चों कि समानता का अधिकार किस अनुच्छेद में है, तो कहाँ से कहाँ तक है, 14 से 18 तक। ठीक बच्चों, अब हमारा ये समानता का अधिकार समाप्त होता है। अब हम हमारे जो अगले मूल अधिकार है स्वतंत्रता का अधिकार, उस पर चर्चा करते हैं। तो जो स्वतंत्रता का अधिकार है वह अनुच्छेद 19 से लेकर 22 तक संविधान में वर्णित है। और किस भाग में वर्णित है, तो संविधान के भाग 3 में वर्णित है। यह जो स्वतंत्रता का अधिकार है इसे बैकबोन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है, अर्थात हमारे संविधान की रीढ़ की हड्डी इस स्वतंत्रता को, स्वतंत्रता के अधिकार को कहा जाता है। यह जो अब आप पूछेंगे आत्मा किसे कहा जाता है, तो जो संविधान की आत्मा है वो संविधान की प्रस्तावना है। और इसके अलावा जो, जो संवैधानिक उपचार है उसे भी संविधान की आत्मा के रूप में वर्णित किया जाता है। लेकिन संविधान के रीढ़ की हड्डी कौन सा अधिकार है, तो स्वतंत्रता का अधिकार जो है वह संविधान के रीढ़ की हड्डी कहा जाता है, बैकबोन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। तो चलिए बच्चों, एक एक करके कौन-कौन सी स्वतंत्रता का अधिकार हमें है, हम विभिन्न अनुच्छेदों के माध्यम से पढ़ते हैं। तो पहला है जो 19वां जो है, अभी मैंने आपको बताया कि 19 से लेकर 22 तक कंटिन्यू स्वतंत्रता का अधिकार है। तो इसके अंतर्गत पहला जो आर्टिकल 19 है उसमें, उसमें कौन-कौन से अधिकारों का वर्णन है। तो अनुच्छेद जो 19 है इस पर भी जब इसकी शुरुआत हुई थी तब 7 प्रकार के अधिकार थे। और मूल अधिकार भी मैंने बताया था कि जब शुरुआत में बना था तो 7 प्रकार का था और एक अधिकार को फिर कम कर दिया गया। वो कौन सा अधिकार था? संपत्ति का अधिकार। तो जी हाँ बच्चों, यह जो हमारा 19वां आर्टिकल है इसके अंतर्गत शुरुआत में 7 प्रकार के अधिकार दिए गए थे, पर इस 19वें आर्टिकल से भी एक अधिकार कम कर दिया गया, स्वतंत्रता का अधिकार। अंत में मैं बताऊंगी इस पर।
तो पहला जो अधिकार है 19 ए, हम कुल छह अधिकारों की बात करेंगे तो ए बी सी डी इस कैटेगरी में डिवाइड रहेगा। तो 19 के अंतर्गत जो पहला अधिकार है 19 ए या 19 का इसे कहा जाता है। 19 का क्या कहता है? 19 का जो है अभिव्यक्ति का अधिकार प्रदान करता है। अब ये जो अभिव्यक्ति है वह एक्सप्रेशन है। एक्सप्रेशन मीन अपने भावों की अभिव्यक्ति। हम इसे बोलकर भी बोलकर व्यक्त कर सकते हैं, हम अपने भावों को मौन रहकर भी व्यक्त कर सकते हैं। तो बच्चों, यह जो है बोलने, मौन रहने, आ, इसके अलावा मीडिया के माध्यम से, प्रेस के माध्यम से, लिखित रूप में, सांकेतिक रूप में इत्यादि किसी भी प्रकार से हम व्यक्त कर सकते हैं। जैसे हमें खुशी जाहिर करना है, मान लीजिए इंडिया और पाकिस्तान का मैच चल रहा था, हमारा इंडिया जीत गया, तो हम झंडा लहरा के क्या करते हैं, हम झंडा लहरा के क्या करते हैं, अपनी खुशी व्यक्त करते हैं। तो ये हमें अधिकार है, हमारी अभिव्यक्ति का अधिकार है। इसके अलावा जैसे कोई कानून बना है और वो कानून का हम विरोध करना चाहते हैं, हमें वो कानून पसंद नहीं है, तो हम मुंह पे काली पट्टी बांधकर अपना विरोध प्रदर्शन करते हैं, तो यह भी अभिव्यक्ति का अधिकार है। अभिव्यक्ति के अधिकार के अंतर्गत केवल भाषण देना या बोलने का ही अधिकार नहीं, किसी भी प्रकार से अपनी भावनाओं को व्यक्त करने का अधिकार है। और प्रेस के माध्यम से मीडिया को भी स्वतंत्रता है कि वह गुण दोष देखते हुए विभिन्न चीज़ों का आलोचनात्मक या समीक्षात्मक व्याख्यान दे सके या रिपोर्ट प्रस्तुत कर सके। इसके अलावा जो एक महत्वपूर्ण और बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है, सूचना का अधिकार। बच्चों, मैंने आपको पहले बताया कि अभिव्यक्ति के अधिकार के तहत बोलने का अधिकार होता है, और जब बोलने का अधिकार प्राप्त है तो प्रश्न पूछने का भी अधिकार प्राप्त होगा। प्रश्न पूछकर हम विभिन्न प्रकार की जानकारी सरकार से या किसी अन्य संस्था से प्राप्त कर सकते हैं, और ये इसी के अंतर्गत सूचना का अधिकार आता है। आ, सूचना के अधिकार को राइट टू इंफॉर्मेशन कहा जाता है। तो अगर ये प्रश्न आता है कि सूचना का अधिकार का संविधान में कहाँ वर्णित है, तो संविधान के अनुच्छेद 19 के ए भाग में या का भाग में वर्णित है। ठीक है बच्चों, तो अभिव्यक्ति का अधिकार आप समझ गए। इसके बाद अब हम जो 19 का अगला, जो 19 का दूसरा भाग है, जिसे हम 19 खा या फिर 19 बी कहते हैं, उस पर बात करते हैं। तो दूसरा जो अधिकार है वह सभा या असेंबल असेंबल करने का अधिकार है। संविधान ने हमें सभा बनाने का, सम्मेलन करने का अधिकार दिया गया है, अधिकार दिया है, और इसके इन सभाओं और सम्मेलनों में हम अपनी बातों को स्वतंत्रता पूर्वक रख सकते हैं। फिर जो अगला आर्टिकल है 19 सी या 19 का तीसरा जो आर्टिकल है वह है संगठन बनाने का अधिकार।
संविधान द्वारा विभिन्न प्रकार के संगठन बनाने का अधिकार दिया गया है। जैसे बच्चों, आप लोग ही छात्र संघ बनाते हैं। इस संघ या संगठन के माध्यम से विभिन्न प्रकार के छात्र हितों की बात की जाती है। वैसे ही विभिन्न वर्गों को लोगों, वर्गों के लोगों को अपना अपना संगठन बनाने का अधिकार है तथा अपने हित और उन्नति के लिए विभिन्न प्रकार की चर्चाएँ करने का भी अधिकार है। फिर जो इसी 19 डी में या चौथे में जो अधिकार है वह है संचरण का अधिकार। संचरण का अर्थ है आवागमन से, आने जाने से, बेरोक टोक घूमने से। तो संविधान ने इस आर्टिकल के तहत हमें अधिकार दिया है कि हम अपने पूरे देश में कहीं भी घूम सकते हैं और इसके लिए हमें किसी से अनुमति लेने की आवश्यकता नहीं है। कुछ विशेष क्षेत्रों में अनुमति लेनी पड़ती है, जैसे कि पूर्वोत्तर राज्यों में, और इनके अलावा आप पूरे भारत में कहीं पर भी आना जाना कर सकते हैं। अगला जो अधिकार है, जो कि पांचवा है, और ई उन्नीस ई हम इसे कहेंगे, तो जो यह यह जो अधिकार है वह निवास करने का अधिकार प्रदान करता है। तो बच्चों, पूरे भारतवर्ष में जो भार, भारत का संविधान है वह हमें कहीं भी निवास करने, घर बनाने और रहने का अधिकार प्रदान करता है। इस अधिकार से हमें कोई वहाँ का स्थानीय व्यक्ति या कोई स्थानीय शासन रोक नहीं सकता। फिर जो हमारा अगला अधिकार है 19 एफ या छठवां अधिकार हम इसे कहें 19 के तहत ही। तो बच्चों, मैंने अभी आपसे शुरुआत में ही चर्चा की थी कि स्वतंत्रता के अधिकार के आर्टिकल 19 में पहले सात अधिकार प्रदान किए गए थे, फिर एक कम करके टोटल छः अधिकार हैं। तो यही जो 19 एफ है इसे अब हटा दिया गया है। किस प्रकार? चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 में इसे हटा दिया गया है। और शुरुआत में जो मैंने आपको संपत्ति का अधिकार बताया था जो कि आर्टिकल 31 में था, शुरुआत में मैंने जो आपको संपत्ति का अधिकार बताया था जो कि आर्टिकल 31 में था, और ये वाला जो संपत्ति का अधिकार है ये आर्टिकल 19 एफ में है। तो इन दोनों में क्या अंतर है? ये वाला जो आर्टिकल है ये आर्टिकल 19 एफ में है और वो जो आर्टिकल था वह आर्टिकल 31 में था। तो इन दोनों में क्या अंतर है? तो बच्चों, जो आर्टिकल 31 का संपत्ति का अधिकार था वह खानदानी संपत्ति के बारे में बताता था। जैसे राजा महाराजा <clears throat> बहुत सारी संपत्ति, बहुत सारी जमीन, भूखंड, महल, सोने चांदी इत्यादि उनकी संपत्ति थी। तो शुरुआत में उन्हें उन, उस संपत्ति को प्राप्त करने का अधिकार प्रदान किया गया था मूल अधिकार के तहत, अर्थात उसे कोई छीन नहीं सकता था। किंतु अब इसे कानूनी अधिकार के तहत हटा दिया गया और सरकार चाहे तो जब जब सरकार को ज़रूरत पड़े तो वह उसका अब अधिग्रहण कर सकती है। और जो 19 एफ के संपत्ति की, संपत्ति के अधिकार की बात है तो यह जो 19 एफ है, यह खुद की खरीदी हुई प्रॉपर्टी की बात करता है। तो 19 एफ और 31 जो आर्टिकल है 31 खानदानी या पैतृक संपत्ति की बात करता है और जो 19 एफ है, यह हमारी स्वयं की प्रॉपर्टी की बात करता है। और ये जो प्रॉपर्टी का अधिकार पहले मूल अधिकार था, लेकिन अब इसे हटा दिया गया है और सरकार को यदि ज़रूरत पड़ी तो वो इस संपत्ति का अधिग्रहण कर सकती है। तो ठीक है बच्चों, अगला जो हमारा इस उन्नीस, उन्नीसवें आर्टिकल के तहत ही जो अंतिम अधिकार है वह है व्यापार का अधिकार। यह जो है 19 जी में आता है और व्यापार का अधिकार के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति किसी भी प्रकार का व्यापार कहीं भी पूरे देश में कर सकता है। तो ठीक है बच्चों, व्यापार का अधिकार के तहत भारत का प्रत्येक नागरिक किसी भी प्रकार का आ, कोई भी व्यापार भारत के किसी भी क्षेत्र में कर सकता है। तो इस प्रकार से हमने उन्नीस उन्नीसवें आर्टिकल के तहत छह प्रकार के अधिकारों का अध्ययन किया और ये जो छह प्रकार के अधिकार हैं इन्हें क्रम से हमें याद करने आना चाहिए। तो इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बना बताती हूँ। इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ। तो चलिए पढ़िए मेरे साथ। अब सभी संग आ गए बसने व्यापार करने। अब सभी संग आ गए बसने व्यापार करने। तो इस ट्रिक के माध्यम से आप क्रम से जो स्वतंत्रता के अधिकार है 19 ए के तहत उसे आप याद कर सकते हैं। चलिए देखते हैं अब से क्या लिखा है। अब से है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। फिर सभी, तो जो सभी है सभी से सभा या सम्मेलन करने की स्वतंत्रता। फिर उसके बाद लिखा है संघ। अब सभी संघ, तो जो संघ है वह है संघ या संगठन बनाने की स्वतंत्रता। फिर अगला है आ गए, आ गए से है आवागमन की स्वतंत्रता, कहीं पर भी घूमने की स्वतंत्रता। फिर उसके बाद है बसने, तो जो बसने हैं निवास करने की स्वतंत्रता। और फिर उसके बाद है व्यापार करने, तो जो व्यापार करने हैं अंतिम स्वतंत्रता व्यापार करने की ही थी। तो इस प्रकार से हम बहुत आसानी से अब सभी आ गए बसने और व्यापार करने, तो इस एक लाइंस के माध्यम से इन सारे आर्टिकल्स में वर्णित अधिकारों को याद कर सकते हैं।
बच्चों, ये विभिन्न प्रकार की जो स्वतंत्रताएँ जिनके बारे में हमने अभी पढ़ा, चाहे वो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हो या आवागमन की स्वतंत्रता हो, ये तभी तक लागू रह सकती हैं जब तक इनके कारण हमारे देश की एकता, अखंडता, सुरक्षा आदि पर खतरा ना हो। और यदि देश की अखंडता, एकता इत्यादि सांप्रदायिक मसलों से संबंधित अभिव्यक्ति हो या किसी अन्य प्रकार के आतंकवादी घटनाओं से संबंधित हो तो इन आ, इन स्वतंत्रताओं पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है या इन्हें सीमित किया जा सकता है। इसके अलावा युद्ध और आपातकाल की स्थिति में भी इन सभी अधिकारों को हमारे देश के राष्ट्रपति के द्वारा निलंबित किया जा सकता है। तो बच्चों, ये अधिकार इस बात से हमारी ये समझ बनती है कि हमें विभिन्न प्रकार के अधिकार तो प्रदान किए गए हैं, किंतु इन सभी अधिकारों की एक सीमा होती है और समय पड़ने पर इस पर प्रतिबंध भी लगाया जा सकता है। बच्चों, विधि के समक्ष समता के अधिकार के तहत सभी व्यक्ति को, चाहे वह किसी बड़े पद में हो या कोई आम नागरिक हो, बड़े पद के अंतर्गत चाहे वह राष्ट्रपति हो, देश का प्रधानमंत्री हो, कोई कलेक्टर हो, कोई मुख्यमंत्री हो या देश के आम नागरिक या कोई किसान हो, उन सभी को कानून के समक्ष समानता के साथ ट्रीट किया जाने का अधिकार वर्णित है। और एक ही क्राइम करने पर सभी को समान रूप से दंडित करने का भी प्रावधान है। अर्थात विधि के समक्ष जो समता का अधिकार प्रदान किया गया है, वह यह कहता है कि कानून के नज़र में सब बराबर हैं और किसी जाति, धर्म, लिंग आदि के आधार पर उनके साथ किसी प्रकार का भेदभाव किए बिना सभी को एक प्रकार, एक क्राइम करने पर एक ही प्रकार की सज़ा दी जाएगी। महिलाएँ आज हर क्षेत्र में कार्य कर रही हैं, चाहे वह अंतरिक्ष की यात्रा हो, कोई फाइटर प्लेन उड़ाना हो या फिर टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में हो या किसी भी क्षेत्र में हो, आज महिलाएँ हर क्षेत्र में अपना परचम लहरा रही हैं। तो ये सब जो हमें आज देखने को मिल रहा है, ये सिर्फ समानता के अधिकार प्रदान किए जाने के कारण ही हम देख पा रहे हैं। और ये जब हमें अधिकार प्रदान किए जाते हैं तो विभिन्न क्षेत्रों से विभिन्न प्रकार की प्रतिभाएं बाहर निकलकर स्वतः आती हैं।